Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको designer baby top with umbrella sleeve बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने तेरह इंच की रखी है, ये बारह इंच की रेडी होगी। और ऊपर से शोल्डर के लिए हम साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े छः इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े छः इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से हमें बेबी की कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। गले की चौड़ाई हमें तीन इंच की ही लेनी है और पीछे के गले की लंबाई के लिए हमें दो इंच पर निशान लगाना है और आगे के गले की लंबाई के लिए हम नौ इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि आगे हम अलग से फैब्रिक अटैच करने वाले हैं। तो आगे के गले की लंबाई के लिए हमें नौ इंच पर निशान लगाना है। अभी पीछे के गले के लिए हम राउंड शेप ड्रॉ करेंगे और आगे के गले के लिए हमें इसमें वी शेप ड्रॉ कर देना है। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और एक पार्ट को निकालने के बाद हम इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है और ये हमारे दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है। इसी तरह से फैब्रिक को हमें फोर फोल्ड करना है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है।
अभी जो हमारा बैक वाला पार्ट है, उसकी कमर की चौड़ाई हमने आठ इंच की रखी है। तो दो इंच हमने सिलाई मार्जिन छोड़ा है तो दो इंच को छोड़ते हुए छः इंच की इसकी चौड़ाई होती है तो हमें ध्यान में रखना है। अभी जो इसका बंद वाला कोना है, वहाँ पर हमें छः इंच पर इस तरह से निशान लगाना है। मेज़र टेप को इस तरह से रखते हुए हमें छः इंच पर निशान लगा देना है। अभी हम देख लेंगे कि एक साइड से कितना मेज़रमेंट आया है तो ये चार इंच का मेज़रमेंट आया है। तो दूसरी साइड पर भी हमें चार इंच पर ही निशान लगा देना है। जितना भी एक साइड पर मेज़रमेंट आता है, उतना दूसरी साइड पर भी निशान लगाते हुए हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है कुछ इस तरह से। अभी हम बॉटम पार्ट की लंबाई के लिए निशान लगाएँगे तो बॉटम पार्ट की लंबाई में 11 इंच की रखने वाली हूँ। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं तो मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है। अभी ऊपर से हम देख लेंगे कितना मेज़रमेंट आया है। तो मेरा 16 इंच का मेज़रमेंट आया है तो पूरे राउंड में हमें इस तरह से 16 इंच पर निशान लगाते जाना है। ये हमारा फुल सर्कल घेर कट होगा और 16 इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। उसके बाद हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है और ये हमारा फुल सर्कल घेर इस तरह से कट हो चुका है। इसे हमें ऐसे ही रहने देना है, कहीं से भी कट नहीं करना है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे तो मैं umbrella sleeve बनाने वाली हूँ तो फैब्रिक को मैंने ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। इस तरह से चारों साइड इसकी खुली हुई है। अभी ऊपर जो हमारा स्लीव का मेज़रमेंट है उसे हमें इस तरह से लेना है। तो ये जो हमारा आर्म होल है वहाँ पर ऊपर से हमें आधा इंच छोड़ देना है और नीचे से भी यानी कि साइड से भी हमें एक इंच छोड़ते हुए इसका मेज़रमेंट लेना है। तो साइड से एक इंच छोड़ेंगे, उसके बाद इस तरह से हम घेर का मेज़रमेंट लेंगे। तो ये मेरा छः इंच का मेज़रमेंट आया है। अभी जो इसका कोना है वहाँ पर हमें इंची टेप को इस तरह से रखना है और जहाँ पर भी हमारा छः इंच पर निशान आता है वहाँ पर इस तरह से हमें निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। हल्का सा ही हम राउंड शेप ड्रॉ करेंगे ऊपर की साइड पर। अभी इसके नीचे हम स्लीव की लंबाई के लिए निशान लगाएँगे तो स्लीव की लंबाई मैं सात इंच की रखने वाली हूँ। आप अपनी पसंद से स्लीव की लंबाई भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम ऊपर से देख लेंगे कि कितना मेज़रमेंट आया है तो मेरा ये 11 इंच का मेज़रमेंट आया है। अभी पूरे राउंड में हमें इंची टेप को इसी तरह से ऊपर की साइड रखते हुए 11 इंच पर निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। जैसे हम घेरा कट करते हैं बिल्कुल उसी तरह से मेज़रमेंट लेते हुए हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की भी कटिंग कर ली है। अभी एक साइड जो इसकी बंद वाली साइड है उसे भी हम कट कर लेंगे और ये हमारी दो स्लीव कट हो चुकी है। अभी जो हमने फ्रंट वाला नेक कट किया है उसी शेप की हमें एक पट्टी कट कर लेनी है और उसके बाद पट्टी की किनारे की बॉर्डर को फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। उसके बाद जो हमारा आगे वाला नेक है उसके ऊपर हमें पट्टी को सीधी साइड से ही रखना है और इसके ऊपर हमें वी शेप में सिलाई लगा देनी है।
और सिलाई लगाने के बाद हम पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देंगे। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी बाद में उल्टी साइड से हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे। अभी मैंने ये ब्लैक कलर का प्लेन फैब्रिक लिया हुआ है, इसे मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। अभी ऊपर से पहले हम तीन इंच पर जितनी हमारी गले की चौड़ाई है उतना हम निशान लगा लेंगे और गले की लंबाई के लिए हम पाँच इंच पर निशान लगाएँगे। तो आगे की गले की लंबाई में पाँच इंच की रखने वाली हूँ और पाँच इंच पर निशान लगाते हुए हमें इसमें पहले राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। अभी इसकी जो लंबाई है वो मैंने ग्यारह इंच की रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हम पाँच इंच की रखेंगे। बाकी का एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर लेंगे। तो पाँच इंच पर इस तरह से निशान लगाते हुए हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे और हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें कट कर लेना है। तो देखिए मैंने कटिंग कर ली है और ये शेप कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी हम इसके नेक के ऊपर तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो पट्टी को सीधी साइड से रखते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगाएँगे और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देंगे। उसके बाद जो हमारा बैक वाला नेक है उसके ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देंगे। तो देखिए मैंने ये फ्रंट वाले पार्ट में तिरछी पट्टी अटैच कर ली है। अभी जो इसकी तीनों साइड की बॉर्डर है उसे हमें इस तरह से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है तीनों साइड से। उसके बाद इस वाले पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर फ्रंट का पार्ट इस तरह से सीधा ही रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगाएँगे। तो सिलाई लगाने से पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। उसके बाद इसी वी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और ये पीछे वाला जो हमारा पार्ट है उसके ऊपर बाद में हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे सुई और धागे की मदद से। इसके ऊपर हमें सिलाई नहीं लगानी है। उसके बाद फ्रंट का पार्ट सीधा रखेंगे और उसके ऊपर बैक वाला पार्ट उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हमें इसे उल्टा कर लेना है और साइड से दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। दोनों साइड से हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो स्लीव हमारी इस तरह से खुली हुई है तो इसे हम इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए आधा इंच का गैप रखते हुए इसमें हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अभी ये जो हमारा आर्म होल है उसके अंदर हमें इस स्लीव को इस तरह से डाल लेना है और साइड की जो सिलाई है उसे हमें स्लीव की साइड की सिलाई के साथ मिलाना है और पूरे राउंड में हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। इस तरह से पूरे राउंड में हम सिलाई लगा देंगे और इसी तरह से दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर भी हम स्लीव को इस तरह से उल्टा ही रखेंगे और साइड की सिलाई के साथ साइड की सिलाई को मिलाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे पूरे राउंड में।
अच्छे से मिलाते हुए हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम बॉटम का पार्ट इसमें अटैच करेंगे तो बॉटम पार्ट को हमें इस तरह से खोलते हुए रखना है। तो देखिए बॉटम वाला पार्ट हमें इस तरह से उल्टा रखना है और टॉप का पार्ट हम सीधा रखेंगे। और ये पूरा हमारा घेरा राउंड ही है तो आप कहीं से भी इसमें इस तरह से ज्वाइंट करके सिलाई लगा सकते हैं। तो इस तरह से पूरे घेरे में हम सिलाई लगा देंगे। उसके बाद नीचे की जो बॉर्डर है उसमें आप चाहे तो स्टिच भी करवा सकते हैं या फिर इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए भी सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने बॉटम का पार्ट अटैच कर लिया है और नीचे की बॉर्डर भी मैंने फोल्ड कर ली है। अभी जो हमने अलग से फैब्रिक अटैच किया है वहाँ पर आप कोई पेच भी लगा सकते हैं। और इसी के साथ ही हमारा designer baby top with umbrella sleeve बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.